नमस्कार दोस्तों, मैं रविंद्र, आपका RpStudyPoint में स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में GK के 100 most important one liner question लेके आया हूँ। दोस्तों, हमारा इस सीरीज़ का ये चौथा वीडियो है। दोस्तों, इसके पहले आपने हमारे तीन वीडियो नहीं देखे तो आप प्लेलिस्ट में जाकर के तीन वीडियो देखें जो कि पहले अपलोड हो चुके हैं। दोस्तों, क्वेश्चन स्टार्ट करने से पहले अगर आपने हमारे चैनल RpStudyPoint को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप RpStudyPoint को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाइए, जिससे आपको लेटेस्ट वीडियो के नोटिफिकेशन प्राप्त होते रहे। आइए स्टार्ट करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से। प्रश्न नंबर पहला है, हंसाने वाली गैस का रासायनिक नाम क्या है? इसका सही आंसर नाइट्रस ऑक्साइड हंसाने वाली गैस का रासायनिक नाम है, जिसका सूत्र है एन टू ओ। प्रश्न नंबर दो, पीतल किन दो धातुओं का मिश्रण है? तो इसका सही आंसर तांबा और जस्ते का मिश्रण है पीतल। दोस्तों, पीतल मिश्र धातु है। दोस्तों, जस्ता को जिंक भी बोलते हैं, जिंक, जिसका संकेत है जेड एन, कॉपर का संकेत है सी यू। प्रश्न नंबर तीन, नेत्रदान में नेत्र के किस भाग का दान किया जाता है? जिसका सही आंसर है कॉर्निया का दान किया जाता है नेत्रदान में। प्रश्न नंबर चार, कोशिका का पावर हाउस किसे कहा जाता है? इसका सही आंसर है माइटोकॉन्ड्रिया का कोशिका का पावर हाउस कहा जाता है। प्रश्न नंबर पाँच, राष्ट्रीय विज्ञान दिवस कब मनाया जाता है? इसका सही आंसर अट्ठाईस फरवरी को राष्ट्रीय विज्ञान दिवस मनाया जाता है। प्रश्न नंबर छः, ब्लड प्रेशर मापने के लिए किस यंत्र का प्रयोग किया जाता है? इसका सही आंसर स्फिग्मोमैनोमीटर का प्रयोग ब्लड प्रेशर मापने के लिए किया जाता है। दोस्तों, मनुष्य का ब्लड प्रेशर होता है एक सौ बीस अस्सी एम एम एच जी। दोस्तों, एक सौ बीस सिस्टोलिक होता है और अस्सी डायस्टोलिक होता है। प्रश्न नंबर सात, कंप्यूटर की परमानेंट मेमोरी क्या कहलाती है? इसका सही आंसर रोम कंप्यूटर की परमानेंट मेमोरी कहलाती है। इसका फुल फॉर्म है रीड ओनली मेमोरी। प्रश्न नंबर आठ, किस अधिवेशन में कांग्रेस उदारवादी और उग्रवादी नामक दो दलों में विभाजित हो गई थी? इसका सही आंसर है उन्नीस सौ सात के सूरत अधिवेशन में कांग्रेस उदारवादी और उग्रवादी नामक दो दलों में विभाजित हो गई थी। दोस्तों, इस अधिवेशन में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष थे रास बिहारी घोष।
घोष। प्रश्न नंबर नौ, तंजोर का बृहदेश्वर मंदिर किसने बनाया था? इसका सही आंसर राजराम प्रथम चोल ने तंजोर का बृहदेश्वर मंदिर बनवाया था। प्रश्न नंबर दस, मुगल सम्राट अकबर का जन्म कहाँ हुआ था? इसका सही आंसर अमरकोट के दुर्ग में मुगल सम्राट अकबर का जन्म हुआ था। दोस्तों अकबर का शासनकाल था पंद्रह सौ छप्पन से सोलह सौ पाँच ईस्वी के बीच में। पंद्रह सौ बयासी में अकबर ने दीन ये इलाही नामक एक नए धर्म की स्थापना की थी। प्रश्न नंबर ग्यारह, महात्मा गांधी के गुरु का नाम क्या था? इसका सही आंसर गोपाल कृष्ण गोखले महात्मा गांधी के गुरु का नाम था। दोस्तों गोपाल कृष्ण गोखले के गुरु का नाम था एम जी रानाडे। प्रश्न नंबर बारह, मधुमक्खी पालन क्या कहलाता है? तो इसका सही आंसर एपीकल्चर मधुमक्खी पालन कहलाता है। प्रश्न नंबर तेरह, वर्ष 2014 के कॉमनवेल्थ खेल कहाँ हुए थे? इसका सही आंसर है ग्लासगो स्कॉटलैंड में वर्ष 2014 के कॉमनवेल्थ खेल हुए थे। दोस्तों 2018 के कॉमनवेल्थ खेल ऑस्ट्रेलिया के गोल्ड कोस्ट में हुए थे, गोल्ड कोस्ट। प्रश्न नंबर चौदह, केंद्रीय असेंबली में बम फेंकने में भगत सिंह का साथी कौन था? इसका सही आंसर बटुकेश्वर दत्त केंद्रीय असेंबली में बम फेंकने में भगत सिंह का साथी था। प्रश्न नंबर पंद्रह, संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक की अध्यक्षता कौन करता है? इसका सही आंसर लोकसभा अध्यक्ष संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक की अध्यक्षता करता है। दोस्तों संयुक्त बैठक की अध्यक्षता लोकसभा अध्यक्ष करता है, परंतु संयुक्त अधिवेशन बुलाता है राष्ट्रपति। प्रश्न नंबर सोलह, भारत के प्रथम लोकसभा अध्यक्ष कौन थे? इसका सही आंसर गणेश वासुदेव मावलंकर भारत के प्रथम लोकसभा अध्यक्ष थे, इसे जी वी मावलंकर भी कहते हैं। प्रश्न नंबर सत्रह, मौलिक अधिकारों का वर्णन संविधान के किस भाग में है? इसका सही आंसर है भाग तीन में मौलिक अधिकारों का वर्णन है। दोस्तों मौलिक अधिकार भारतीय संविधान में अमेरिका के संविधान से लिए गए हैं। वर्तमान में मौलिक अधिकारों की संख्या है छः। प्रश्न नंबर उन्नीस, विश्व का सबसे बड़ा महाद्वीप कौन सा है? इसका सही आंसर एशिया महाद्वीप विश्व का सबसे बड़ा महाद्वीप है। दोस्तों विश्व का सबसे छोटा महाद्वीप है ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप।
प्रश्न नंबर बीस, हैदराबाद किस नदी के किनारे बसा है? इसका सही आंसर है मूसी नदी के किनारे बसा है हैदराबाद। प्रश्न नंबर इक्कीस, विश्व में चांदी का सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन सा है? इसका सही आंसर मेक्सिको विश्व में चांदी का सबसे बड़ा उत्पादक देश है। प्रश्न नंबर बाईस, क्षेत्रफल के अनुसार विश्व का सबसे छोटा देश कौन सा है? इसका सही आंसर वेटिकन सिटी क्षेत्रफल के अनुसार विश्व का सबसे छोटा देश है। प्रश्न नंबर तेईस, स्वेज नहर किन दो सागरों को जोड़ती है? इसका सही आंसर भूमध्य सागर और लाल सागर को स्वेज नहर जोड़ती है। प्रश्न नंबर चौबीस, पनामा नहर किन दो महासागरों को जोड़ती है? इसका सही आंसर प्रशांत महासागर और उत्तरी अटलांटिक महासागर को जोड़ती है पनामा नहर। प्रश्न नंबर पच्चीस, भारत के संघीय क्षेत्र दादर और नगर हवेली की राजधानी कौन सी है? इसका सही आंसर सिलवासा दादर और नागर हवेली की राजधानी है। प्रश्न नंबर छब्बीस, क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का सबसे बड़ा राज्य कौन सा है? इसका सही आंसर है राजस्थान क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का सबसे बड़ा राज्य है। दोस्तों, क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का सबसे छोटा राज्य है गोवा। प्रश्न नंबर सत्ताईस, पृथ्वी दिवस कब मनाया जाता है? इसका सही आंसर बाईस अप्रैल को पृथ्वी दिवस मनाया जाता है। प्रश्न नंबर अट्ठाईस, फूलों की घाटी किस राज्य में? इसका सही आंसर उत्तराखंड में फूलों की घाटी है। दोस्तों, फूलों की घाटी एक राष्ट्रीय अभ्यारण्य है। प्रश्न नंबर उनतीस, भारत का राष्ट्रीय जलीय जीव कौन सा है? इसका सही आंसर गंगा डॉल्फिन भारत का राष्ट्रीय जलीय जीव है। प्रश्न नंबर तीस, भारत का राष्ट्रीय फल कौन सा है? इसका सही आंसर आम भारत का राष्ट्रीय फल है। प्रश्न नंबर इकतीस, नीति आयोग का अध्यक्ष कौन होता है? इसका सही आंसर प्रधानमंत्री नीति आयोग का अध्यक्ष होता है और सभी राज्यों के सीएम इसके सदस्य होते हैं। एक जनवरी 2015 को नीति आयोग का गठन हुआ था। इसका फुल फॉर्म है national institution of transforming India. प्रश्न नंबर बत्तीस, आईने अकबरी का लेखक कौन था? इसका सही आंसर अबुल फजल आईने अकबरी का लेखक था। प्रश्न नंबर तैंतीस, हाफमैन कप किस खेल से संबंधित है? इसका सही आंसर है हाफमैन कप टेनिस से संबंधित है।
प्रश्न नंबर चौंतीस, देशबंधु के नाम से कौन जाने जाते हैं? इसका सही आंसर चितरंजन दास देशबंधु के नाम से जाने जाते हैं। प्रश्न नंबर पैंतीस, अशोक चक्र में कितनी तिलियां होती है? इसका सही आंसर है चौबीस तिलियां होती है अशोक चक्र में। प्रश्न नंबर छत्तीस, भारत में सबसे पहली फिल्म कौन सी बनी? इसका सही आंसर राजा हरिश्चंद्र भारत में सबसे पहली फिल्म बनी थी। प्रश्न नंबर सैंतीस, सबसे छोटी हड्डी कौन सी है? इसका सही आंसर स्टेपिज मनुष्य के शरीर में सबसे छोटी हड्डी है जो कि कान की हड्डी है। प्रश्न नंबर अड़तीस, सबसे बड़ी हड्डी कौन सी है? इसका सही आंसर फीमर जो कि जांघ की हड्डी है, मनुष्य के शरीर में सबसे बड़ी हड्डी है और सबसे मजबूत भी हड्डी है। प्रश्न नंबर उनचालीस, मानव शरीर में कितनी पेशियां हैं? इसका सही आंसर छः सौ उनचालीस पेशियां मानव शरीर में है। प्रश्न नंबर चालीस, लाल रक्त कणिका का जीवन काल कितना होता है? तो इसका सही आंसर एक सौ बीस दिन लाल रक्त कणिका का जीवन काल होता है। प्रश्न नंबर इकतालीस, जंग लगने से बचाने के लिए लोहे पर जस्ती की परत चढ़ाने की क्रिया को क्या कहते हैं? इसका सही आंसर जस्तीकरण कहते हैं। लोहे को जंग लगने से बचाने के लिए जस्ती की परत चढ़ाने को दोस्तों इसे हम बोलते हैं गैल्वेनाइजिंग भी, गैल्वेनाइजिंग। प्रश्न नंबर बयालीस, मानव शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि कौन सी है? इसका सही आंसर यकृत मानव शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि है। दोस्तों अगर आता है कि अंतःस्रावी ग्रंथि कौन सी है तो थायराइड मानव शरीर की सबसे बड़ी अंतःस्रावी ग्रंथि है। प्रश्न नंबर तैंतालीस, भारत का प्रथम तेल शोधन संयंत्र कहाँ स्थित है? इसका सही आंसर डिगबोई असम में भारत का प्रथम तेल शोधन संयंत्र स्थित है। प्रश्न नंबर चौवालीस, यूनेस्को द्वारा कलिंग पुरस्कार किस क्षेत्र के लिए दिया जाता है? इसका सही आंसर विज्ञान के क्षेत्र के लिए दिया जाता है यूनेस्को द्वारा कलिंग पुरस्कार। दोस्तों इस पुरस्कार की स्थापना उन्नीस सौ बावन में हुई थी। प्रश्न नंबर पैंतालीस, हैदराबाद में चार मीनार का निर्माण किसने करवाया? इसका सही आंसर कुली कुतुब शाह ने हैदराबाद में चार मीनार का निर्माण करवाया था। प्रश्न नंबर छियालीस, कांग्रेस द्वारा पूर्ण स्वाधीनता का प्रस्ताव कब और कहां पारित किया गया था? इसका सही आंसर सन उन्नीस सौ उनतीस के लाहौर अधिवेशन में पास किया था। इस अधिवेशन की अध्यक्षता जवाहरलाल नेहरू ने की थी।
जवाहरलाल नेहरू ने की थी। प्रश्न नंबर सैंतालीस, भारत में निर्मित प्रथम कंप्यूटर का क्या नाम है? इसका सही आंसर सिद्धार्थ भारत में निर्मित प्रथम कंप्यूटर का नाम है। प्रश्न नंबर अड़तालीस, गायत्री मंत्र का उल्लेख किस ग्रंथ में है? इसका सही आंसर है ऋग्वेद में गायत्री मंत्र का उल्लेख है। प्रश्न नंबर उनचास, मानव शरीर में पाचन क्रिया अधिकतर किस अंग में संपन्न होती है? इसका सही आंसर छोटी आंत में मानव शरीर में अधिकतर पाचन क्रिया संपन्न होती है। प्रश्न नंबर पचास, अनुवांशिकता के नियमों का प्रतिपादन किसने किया? इसका सही आंसर ग्रिगर मेंडल ने अनुवांशिकता के नियमों का प्रतिपादन किया था। प्रश्न नंबर इक्यावन, मानव द्वारा सबसे पहले किस धातु का प्रयोग किया गया? इसका सही आंसर है तांबा का प्रयोग किया गया था मानव द्वारा सबसे पहले। प्रश्न नंबर बावन, बाल पेन किस सिद्धांत पर काम करता है? इसका सही आंसर पृष्ठीय तनाव के सिद्धांत पर काम करता है बाल पेन। प्रश्न नंबर तिरपन, रेशम के कीड़े किस वृक्ष की कोमल पत्तियों पर पाले जाते हैं? इसका सही आंसर है सहतूत की पत्तियों पर पाए जाते हैं रेशम के कीड़े। प्रश्न नंबर चौवन, पृथ्वी के सबसे नज़दीक ग्रह कौन सा है? इसका सही आंसर शुक्र ग्रह पृथ्वी के सबसे नज़दीक ग्रह है। प्रश्न नंबर पचपन, मनुष्य की आंख में किसी वस्तु का प्रतिबिंब कहाँ बनता है? तो इसका सही आंसर रेटिना पर प्रतिबिंब बनता है मनुष्य की आंख में। दोस्तों रेटिना पर जो प्रतिबिंब बनता है वो होता है वास्तविक और उल्टा, वास्तविक और उल्टा, परंतु मस्तिष्क को उसको सीधा देखता है। प्रश्न नंबर छप्पन, डीएनए की द्विगुणित कुंडली का पता किसने लगाया था? इसका सही आंसर वाटसन और क्रिक ने डीएनए की द्विगुणित कुंडली का पता लगाया था। प्रश्न नंबर सत्तावन, गाड़ियों में पीछे का दृश्य देखने के लिए किस दर्पण का प्रयोग किया जाता है? इसका सही आंसर है उत्तल दर्पण का प्रयोग किया जाता है गाड़ियों में पीछे के दृश्य को देखने के लिए। दोस्तों गाड़ियों के हेडलाइट में अवतल दर्पण का प्रयोग होता है, हेडलाइट में।
प्रश्न नंबर अट्ठावन, सामान्य परिस्थितियों में हवा में ध्वनि की गति कितनी होती है? इसका सही आंसर है 332 मीटर प्रति सेकंड सामान्य परिस्थितियों में हवा में ध्वनि की गति होती है। प्रश्न नंबर 59, सूर्य में सर्वाधिक गैस कौन सी है? इसका सही आंसर हाइड्रोजन गैस सूर्य में सर्वाधिक मात्रा में पाई जाती है, लगभग इकहत्तर प्रतिशत पाई जाती है। प्रश्न नंबर साठ, पृथ्वी से दिखाई देने वाला सबसे चमकीला ग्रह कौन सा है? इसका सही आंसर शुक्र ग्रह पृथ्वी से दिखाई देने वाला सबसे चमकीला ग्रह है। प्रश्न नंबर इकसठ, सबसे बड़ा उपग्रह कौन सा है? इसका सही आंसर गैनीमेड सबसे बड़ा उपग्रह है जो कि बृहस्पति ग्रह का है। प्रश्न नंबर बासठ, कौन सा पुच्छल तारा छिहत्तर वर्ष बाद दिखाई देता है? इसका सही आंसर हेली पुच्छल तारा प्रत्येक छिहत्तर वर्ष बाद दिखाई देता है। दोस्तों ये पिछली बार दिखा था उन्नीस सौ छियासी में, इसमें अगर छिहत्तर जोड़ देंगे तो ये अगली बार दिखेगा दो हज़ार बासठ में, नेक्स्ट टाइम में दो हज़ार बासठ में दिखेगा। प्रश्न नंबर तिरसठ, पृथ्वी और सूर्य के बीच की दूरी कितनी है? इसका सही आंसर पंद्रह करोड़ किलोमीटर है पृथ्वी और सूर्य के बीच की दूरी। प्रश्न नंबर चौंसठ, सूर्य का प्रकाश पृथ्वी तक पहुंचने में कितना समय लेता है? इसका सही आंसर पाँच सौ सेकेंड का समय लगता है सूर्य का प्रकाश पृथ्वी तक पहुंचने में। दोस्तों इसको अगर कन्वर्ट किया जाए तो आठ मिनट अठारह सेकेंड का समय लगता है। प्रश्न नंबर पैंसठ, भारत ने पहला परमाणु परीक्षण कब और कहाँ किया था? इसका सही आंसर है उन्नीस सौ चौहत्तर को पोखरण राजस्थान में भारत ने अपना पहला परमाणु परीक्षण किया था। प्रश्न नंबर छियासठ, कंप्यूटर के जिस भाग को हम स्पर्श कर सकते हैं वह क्या कहलाता है? इसका सही आंसर हार्डवेयर कहलाता है। दोस्तों कंप्यूटर के जिस भाग को हम स्पर्श नहीं कर सकते हैं वह कहलाता है सॉफ्टवेयर। प्रश्न नंबर सड़सठ, कैंसर के उपचार में प्रयुक्त उत्कर्ष गैस कौन सी है? इसका सही आंसर रेडान कैंसर के उपचार में प्रयुक्त उत्कर्ष गैस है। दोस्तों रेडान का संकेत है आर एन.
प्रश्न नंबर अड़सठ, काली मिट्टी किस फसल के लिए सर्वाधिक उपयुक्त है? इसका सही आंसर है कपास के लिए काली मिट्टी सर्वाधिक उपयुक्त है। प्रश्न नंबर 69, कौन सा विदेशी आक्रमणकारी कोहनूर हीरा एवं मयूर सिंहासन लूटकर अपने साथ स्वदेश ले गया? इसका सही आंसर नादिर शाह ने कोहनूर हीरा और मयूर सिंहासन लूटकर अपने स्वदेश ले गया। प्रश्न नंबर 70, भारत में सबसे पुरानी पर्वत श्रृंखला कौन सी है? इसका सही आंसर अरावली पर्वत श्रृंखला भारत में सबसे पुरानी पर्वत श्रृंखला है। प्रश्न नंबर 71, धरती के तल का लगभग कितना प्रतिशत पानी है? तो इसका सही आंसर 71% पानी है धरती के तल का, और 29% भूभाग पर है स्थल। प्रश्न नंबर 72, भारत की सबसे लंबी स्थलीय सीमा किस देश से लगती है? इसका सही आंसर है बांग्लादेश से लगती है भारत की सबसे लंबी स्थलीय सीमा, लगभग यह है 4000 किलोमीटर। और सबसे कम सीमा लगती है भारत की, लगती है, है अफगानिस्तान से। अफगानिस्तान से भारत की सबसे कम सीमा लगती है, लगभग 100 किलोमीटर के आसपास है। प्रश्न नंबर 73, हमारे सौरमंडल का सबसे बड़ा ग्रह कौन सा है? इसका सही आंसर बृहस्पति ग्रह सौरमंडल का सबसे बड़ा ग्रह है। प्रश्न नंबर 74, किस नदी को बिहार का शोक कहा जाता है? इसका सही आंसर कोसी नदी को बिहार का शोक कहा जाता है। प्रश्न नंबर 75, गैस सिलेंडर से गैस लीकेज का पता लगाने के लिए उसमें किस गंध युक्त पदार्थ को मिलाया जाता है? इसका सही आंसर इथाइल मरकेप्टान को मिलाया जाता है गैस लीकेज का पता लगाने के लिए गैस सिलेंडर में। प्रश्न नंबर 76, वायुमंडल में सबसे अधिक किस गैस का प्रतिशत है? इसका सही आंसर नाइट्रोजन गैस वायुमंडल में सबसे अधिक मात्रा में पाई जाती है, 78%। दोस्तों ब्रह्मांड में सबसे अधिक मात्रा में हाइड्रोजन पाई जाती है, आपको विशेष तौर पर याद रखना है। प्रश्न नंबर 77, कोणार्क का सूर्य मंदिर किस प्रदेश में स्थित है? इसका सही आंसर है उड़ीसा में स्थित है कोणार्क का सूर्य मंदिर। उड़ीसा की राजधानी है भुवनेश्वर।
प्रश्न नंबर अठहत्तर, किस देश से अलग होकर वर्ष उन्नीस सौ इकहत्तर में बांग्लादेश का निर्माण हुआ? इसका सही आंसर है पाकिस्तान से अलग होकर बांग्लादेश का निर्माण हुआ था उन्नीस सौ इकहत्तर में। प्रश्न नंबर सेवेंटी नाइन, कंप्यूटर भाषा में डब्ल्यू डब्ल्यू का अर्थ क्या है? इसका सही answer world wide web W W का अर्थ है। प्रश्न नंबर अस्सी है, एक एम बी में कितने के बी होते हैं? इस, इसका सही आंसर है एक एम बी में दस सौ चौबीस के बी होते हैं। दोस्तों आपको कुछ याद रखना है, एक जी बी में होते हैं दस सौ चौबीस एम बी, एक के बी में होते हैं दस सौ चौबीस बाइट, ये भी आपको याद रखना है। प्रश्न नंबर इक्यासी, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के उन्नीस सौ उनतीस के अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की? इसका सही आंसर जवाहरलाल नेहरू ने भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के उन्नीस सौ उनतीस के अधिवेशन की अध्यक्षता की। प्रश्न नंबर बयासी, मुस्लिम लीग ने भारत विभाजन की मांग सबसे पहले कब की थी? इसका सही आंसर है उन्नीस सौ चालीस में मुस्लिम लीग ने भारत विभाजन की मांग सबसे पहले की थी। दोस्तों मुस्लिम लीग का स्थापना उन्नीस सौ छह में हुई थी। प्रश्न नंबर तिरासी, कॉमनवेल्थ पत्रिका का प्रकाशन किसने किया था? इसका सही आंसर एनी बेसेंट ने कॉमनवेल्थ पत्रिका का प्रकाशन किया था। प्रश्न नंबर चौरासी, किस एकमात्र भारतीय को अर्थशास्त्र में नोबेल पुरस्कार मिला है? इसका सही आंसर अमर्त्य सेन एकमात्र भारतीय जिन्हें अर्थशास्त्र में नोबेल पुरस्कार मिला है। प्रश्न नंबर पचासी, लॉर्ड कैनिंग ने अठारह सौ अट्ठावन में कहाँ आयोजित दरबार में भारत में क्राउन के शासन की घोषणा की? इसका सही आंसर है इलाहाबाद में आयोजित दरबार में। प्रश्न नंबर छियासी, लॉर्ड वेलेजली के साथ सबसे पहले सहायक संधि किस राज्य के शासक ने की? इसका सही आंसर है हैदराबाद के निजाम ने लॉर्ड वेलेजली के साथ सबसे पहले सहायक संधि की। प्रश्न नंबर सतासी, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्ष कौन थी? इसका सही आंसर है एनी बेसेंट भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्ष थी। ये उन्नीस सौ सत्रह के कांग्रेस के कोलकाता अधिवेशन में अध्यक्ष बनी थी।
प्रश्न नंबर अट्ठासी, शहीद आजम के नाम से कौन जाने जाते हैं? इसका सही आंसर भगत सिंह शहीद आजम के नाम से जाने जाते हैं। प्रश्न नंबर 89, जनरल डायर की हत्या किसने की थी? इसका सही आंसर ऊधम सिंह ने जनरल डायर की हत्या की थी। दोस्तों जनरल डायर जिन्होंने 1919 में पंजाब के अमृतसर में जलियांवाला बाग हत्याकांड में गोली चलाने का आदेश दिया था। प्रश्न नंबर 90, बंगाल का विभाजन कब और किसके द्वारा किया गया था? इसका सही आंसर 1905 ईस्वी में गवर्नर लॉर्ड कर्जन के द्वारा बंगाल विभाजन किया गया था। प्रश्न नंबर इक्यानवे, भारत में कुल कितने उच्च न्यायालय है? इसका सही आंसर है 25 उच्च न्यायालय है भारत में वर्तमान समय में। प्रश्न नंबर बयानवे, वर्तमान में भारतीय संविधान में कुल कितने भाग है? इसका सही आंसर 25 भाग है भारतीय संविधान में। दोस्तों भारतीय संविधान में पहले 22 भाग थे, वर्तमान समय में 25 भाग हैं। प्रश्न नंबर तिरानवे, संविधान सभा का अस्थायी अध्यक्ष किसे चुना गया था? इसका सही आंसर है सच्चिदानंद सिन्हा को संविधान सभा का अस्थायी अध्यक्ष चुना गया था। प्रश्न नंबर चौरानवे, मुख्य चुनाव आयुक्त की नियुक्ति कौन करता है? इसका सही आंसर राष्ट्रपति मुख्य चुनाव आयुक्त की नियुक्ति करता है। दोस्तों मुख्य चुनाव आयुक्त का कार्यकाल होता है छः वर्ष या पैंसठ वर्ष की आयु, जो पहले हो जाए तब तक ये अपने पद पर बने रहते हैं। प्रश्न नंबर पंचानवे, मोहिनीअट्टम नृत्य शैली मुख्यतः किस राज्य से संबंधित मानी जाती है? इसका सही आंसर है केरल से संबंधित मानी जाती है मोहिनीअट्टम नृत्य शैली। प्रश्न नंबर छियानवे, भरतनाट्यम नृत्य शैली मुख्यतः किस राज्य से संबंधित मानी जाती है? इसका सही आंसर तमिलनाडु से संबंधित है भरतनाट्यम नृत्य शैली। प्रश्न नंबर संतानवे, प्रथम भारतीय फिल्म राजा हरिश्चंद्र के निर्माता कौन थे? इसका सही आंसर दादा साहेब फाल्के प्रथम भारतीय फिल्म राजा हरिश्चंद्र के निर्माता थे। प्रश्न नंबर अंठानवे, केसर का सर्वाधिक उत्पादन किस राज्य में होता है? इसका सही आंसर है जम्मू कश्मीर में केसर का सर्वाधिक उत्पादन होता है। प्रश्न नंबर निन्यानवे, भारत में प्रथम बहुउद्देशीय परियोजना का निर्माण किस नदी पर किया गया? इसका सही आंसर दामोदर नदी पर भारत में प्रथम बहुउद्देशीय परियोजना का निर्माण किया गया। प्रश्न नंबर सौ, इंडियन नेशनल कांग्रेस के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? इसका सही आंसर है Vyomesh Chandra Banerjee Indian National Congress के प्रथम अध्यक्ष थे। इंडियन नेशनल कांग्रेस की स्थापना अठारह सौ पचासी में एओ ह्यूम ने की थी।
दोस्तों, ये आज की वीडियो में सौ वन लाइनर क्वेश्चन थे। दोस्तों, इसी तरह के क्वेश्चंस के लिए आप हमारे चैनल RpStudyPoint को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाइए, जिससे आपको लेटेस्ट वीडियो के नोटिफिकेशन प्राप्त होते रहे। Thanks for watching this video.